हाई फ्रेंड्स मैं मीना मेरी कीचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बनाना बॉल्स अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बनाना बॉल्स बनाने की सामगरी है तीन केला, दो कप मैदा, एक कप नारियल का पुरादा, एक कप चीनी, एक छोटी चमच इलाइची का पावडर, एक चुटकी नमक, एक चवथाई चमच बेकिंग सोड़ा मिक्सी का बड़ा वाला बरतन लेंगे, चीनी को डालेंगे और पीस लेंगे चीनी को हमने पीस लिया है, केले को हमने छील कर कट कर लिया है, इसे भी हम मिक्सी के बरतन में डालेंगे और पीस लेंगे केले को हमने पीस लिया है, बाउल में निकाल लेंगे, मैदा डालेंगे, मैदा के जगे आप गेहूं का भी आटा ले सकते हैं, नारियल का बुरादा डालेंगे, नारियल का बुरादा बनाने की रेश्पी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, इलाइची का पाउडर डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे इससे बहुती अच्छा टेस्ट आएगा सारे सामगरी को हम अच्छे से मिलाएंगे सारे सामगरी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसमें हमने बिल्कुल भी पानी का इस्तमाल नहीं किया है अब इसमें हम बेकिंग सोडा डालेंगे और तीन से चार मिनट तक अच्छे से फेटेंगे चार मिनट तक हमने अच्छे से फेट लिया है अब इसे हम ढख कर तीस मिनट के लिए रखेंगे पूरे तीस मिनट हो गए हैं एक बार हम फिर से फेटेंगे देखिए इसी तरह का होना चाहिए इससे ज़्यादा पतला नहीं करना है नहीं इससे ज़्यादा गाढ़ा हाथों पर हम थोड़ा सा पानी लगाएंगे और इस तरह से हम मिसरन को उठाएंगे और तेल में डाल देंगे बॉल्स को हम अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे आप इसे बहुती ध्यान से फ्राई कीजिए तेज आज पर फ्राई नहीं करना है नहीं तो अंदर से कच्छा रह जाएगा बॉल्स को हमने अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरह से हम बाकी के बचे हुए भी फ्राई कर लेंगे बनाना बॉल्स बनकर तयार है आप देख सकते हैं कितना अच्छा बना है इसी तरह से आप भी बनाईए खाईए और कमेंट में बताईए कि मेरी रेस्पी कैसी बनी अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइका बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए मिलते हैं अगले रेस्पी के साथ धन्यवाद